आज की इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं ट्वेल्थ क्लास political science का chapter number six security in contemporary world. तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि आखिरकार सिक्योरिटी होती क्या है। तो सिक्योरिटी का मतलब होता है फ्रीडम फ्रॉम थ्रेट्स, यानी कि जब हमें क्या है आज़ादी मिल जाए धमकियों से, यानी कि जब हमारे देश को धमकियां आना बंद हो जाए उसे हम क्या है सिक्योरिटी मानते हैं। अब सिक्योरिटी में थ्रेट्स का मतलब ऐसा नहीं है कि, कि छोटी मोटी धमकी आना कि हम तुम्हारे देश में ये कर देंगे वो कर देंगे, ऐसा नहीं। जो धमकियाँ नॉर्मल होती है वो नहीं आएगी इसके अंदर। बहुत बड़ी बड़ी धमकियाँ आना, ऐसे धमकियाँ आना कि हम तुम्हारे देश में क्या है बॉम्ब लगा देंगे, तुम्हें ख़त्म कर देंगे, तुम्हें ये कर देंगे वो कर देंगे, तो इस तरह की धमकी आती है ना, तब हमारी जो सिक्योरिटी है वो भंग हो जाती है और जिससे हमारी जो कोर वैल्यूज़ हैं उनको भी क्या है बहुत ज़्यादा खतरा पहुंचता है अगर हमें इस तरह की थ्रेट्स आती है। तो कोर वैल्यूज़ कौन सी होती हैं? कोर वैल्यू ऐसी वैल्यूज़ होती है जिसके अंदर क्या है हमारी खुद की सोवरेनिटी हो, हमें इंडिपेंडेंस हो और साथ ही साथ क्या है हम हमारी टेरिटोरियल इंटीग्रिटी हो। सोवरेनिटी का मतलब होता है कि हम क्या है हमारे देश पे खुद राज करें। इंडिपेंडेंस का मतलब आपको पता ही होगा। और नेक्स्ट है टेरिटोरियल इंटीग्रिटी, तो इसका मतलब होता है कि हमारी जो बाउंड्रीज़ है उसको क्या है हम सिक्योर करके रखिए, कोई दूसरी कंट्री आकर उसके ऊपर कब्जा ना कर ले। तो ये होती है हमारी कोर वैल्यूज़, इन्हें याद रखना। अब ये जो कॉन्सेप्ट है ना सिक्योरिटी का, वो क्लासीफाई किया गया है दो के अंदर। पहला है ट्रेडिशनल नोशंस ऑफ सिक्योरिटी, दूसरा है non traditional notions of security. Basically क्या है जो सिक्योरिटी है उसके क्या है दो पार्ट्स हैं, ट्रेडिशनल और नॉन ट्रेडिशनल। तो हम इनके बारे में अब डिटेल में पढ़ने वाले हैं। तो ये जो ट्रेडिशनल नोशन है ना, इसके भी दो पार्ट है, एक्सटर्नल और इंटरनल। तो सबसे पहले हम क्या है एक्सटर्नल पार्ट्स को देखते हैं। तो ट्रेडिशनल नोशन के अकॉर्डिंग क्या है जो कॉन्सेप्ट है बहुत ज़्यादा डेंजर का, वो हमें क्या है आता है मिलिट्री थ्रेट से, जो क्या है हमें कंट्री से आ रही हो। यानी कि इसके अंदर बेसिकली क्या है मिलिट्री थ्रेट्स होती हैं, यानी कि हमें मिलिट्री थ्रेट दे रही होती है कि तुम तुम्हें हम क्या है तबाह कर देंगे, वो कर देंगे, ये कर देंगे। बेसिकली यहाँ पे क्या है मिलिट्री थ्रेट्स ही होती हैं। नेक्स्ट है कि जो मिलिट्री एक्शन होता है अदर कंट्रीज़ का, उससे भी क्या है हमारी जो कोर वैल्यूज़ है उनको खतरा होता है। और जैसा कि मैंने आपको कोर वैल्यूज़ पहले भी बताए हैं, सोवरेनिटी, इंडिपेंडेंस और टेरिटोरियल इंटीग्रिटी, तो ये तीन कोर वैल्यूज़ याद रखना। अब मान लो किसी सरकार को क्या है युद्ध की धमकियां मिल रही है, तो वो सरकार किस तरीके से उन युद्ध की धमकियों का जवाब दे सकती है, उसके तीन तरीके हैं। तो चलिए जानते हैं उन तीन तरीकों के बारे में। पहला तरीका तो ये है सरेंडर करना, यानी कि घुटने टेक देना। पहले ही सरकार बोल दे कि हम हार गए, हमने सरेंडर कर दिया, आप वॉर स्टार्ट मत कीजिए। नेक्स्ट पॉइंट में दे रखा है कि दूसरी साइड को ऐसा बताना कि अगर तुम लोग अटैक करोगे ना तो हम भी तैयार हैं, हम भी तुम पे ऐसा अटैक करेंगे जिसे तुम क्या है झेल नहीं पाओगे। तो दूसरा पॉइंट ये है। और तीसरा पॉइंट है कि जब वॉर एक्चुअल में स्टार्ट हो जाए ना तो हमें क्या है बचाव करना है। अब वॉर तो स्टार्ट हो ही गया, अब रोक तो उसे सकते ही नहीं, तो अब क्या है हम जैसे बचाव कर पाएँ वैसे हमें क्या है बचाव करना है। तो अब हम देखने वाले हैं कि ट्रेडिशनल सिक्योरिटी की पॉलिसी क्या है। तो यहाँ पर हम क्या है चार कंपोनेंट्स पढ़ने वाले हैं ट्रेडिशनल सिक्योरिटी पॉलिसी के। तो सबसे पहले आता है प्रिवेंशन ऑफ वॉर, जिसे हम क्या है डेटरेंस बोलते हैं, यानी कि हमें ऐसा हमारे कंट्री के अंदर पावर बना के रखनी है कि वॉर हो ही ना, यानी कि हमें ऐसा कुछ करना है कि वॉर आगे चलकर हो ही ना, ये होता है डेटरेंस। दूसरा पॉइंट है डिफेंस, जिसका मतलब होता है वॉर के ऊपर लिमिट लगा देना या वॉर को पूरी तरह से ख़त्म कर देना, यानी कि मोटा मोटा इसमें दे रखा है कि खुद का बचाव करना। अब एक्चुअल में वॉर स्टार्ट ही हो जाए तो हम क्या बचाव ही कर सकते हैं, वॉर को लिमिट कर सकते हैं या वॉर को ख़त्म कर सकते हैं। थर्ड पॉइंट है बैलेंस ऑफ पावर, यानी कि हमें पावर के अंदर बैलेंस बना के रखना है। इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। अब मान लो आज के तो टाइम पे क्या है, इंडिया और जो श्रीलंका है उसके रिलेशन अच्छे हैं, तो अब ऐसा नहीं है कि इंडिया और श्रीलंका के रिलेशन आज अच्छे हैं तो वो कल को भी अच्छे रहेंगे। इसीलिए इंडिया को भी क्या है अपनी मिलिट्री बना के रखनी है और श्रीलंका को भी क्या है अपनी मिलिट्री बना के रखी है कि हो सकता है अगर कल को वॉर हो जाए तो हमारे पास क्या है पावर हो उसको काउंटर करने की, हम क्या है उसके ऊपर काबू पा सकें। और बैलेंस ऑफ पावर का मतलब है कि जो बड़ी-बड़ी कंट्रीज़ हैं और जो छोटी कंट्रीज़ हैं उनमें क्या है पावर का बैलेंस होना। फोर्थ पॉइंट है अलायंस बिल्डिंग, जिसके अंदर क्या होगा, बहुत सारी कंट्रीज आके अपना एक अलायंस बनाएगी, यानी कि अपना ग्रुप बनाएगी। अगर कोई भी देश उनमें से किसी भी कंट्री के ऊपर अटैक करता है तो वो अलायंस वाली जितनी भी कंट्रीज़ है वो सारी मिलकर क्या है उस एक कंट्री के ऊपर अटैक करेगी। और ये जो ज़्यादातर अलायंस बिल्डिंग है ना, ये क्या है एक ट्रीटी की फॉर्म में होती है। बहुत सारे देशों ने क्या है कागज़ पे साइन किए हुए होते हैं, उसे हम क्या है ट्रीटी बोलते हैं। तो ये होती है अलायंस बिल्डिंग। अब इस कागज़ से ये मत समझ लेना कि उठाकर कोई भी कागज़ पे साइन करवा देंगे, नहीं, उसके ऊपर प्रॉपर सारी टर्म्स और कंडीशन सारा कुछ लिखा हुआ होता है। तो दूसरा हमारा ट्रेडिशनल सिक्योरिटी का पार्ट है इंटरनल। तो ये जो इंटरनल सिक्योरिटी है ना, तो इसके अंदर क्या होता है, किसी एक देश है उसके अंदर से ही उसको खतरा होता है। मान लो सिविल वॉर हो गया, तो इस तरीके के जो खतरे हैं वो क्या है कंट्री को अंदर से ही होते हैं, उसे हम क्या है इंटरनल जो ट्रेडिशनल नोशंस है वो बोलते हैं। तो सेकंड जो वर्ल्ड वॉर हुआ उसके बाद में जो इंटरनल सिक्योरिटी है ना वो क्या है इतना ज़्यादा सीरियस मैटर नहीं है बहुत सारी वर्ल्ड पावर्स के लिए। तो अब हम देखते हैं जो इंटरनल थ्रेट्स हैं उनके अंदर क्या-क्या आता है, यानी कि हमारे देश को जो अंदर से खतरे हैं वो कौन-कौन से हैं।
तो पहला आता है सेपरेटिस्ट मूवमेंट्स। ये क्या है, ऐसे लोगों का ग्रुप होते हैं जो क्या है पूरी कंट्री से अलग चलते हैं और ये चाहते हैं कि हमें क्या है इस कंट्री से अलग रखा जाए, इसीलिए वो क्या है सेपरेटिस्ट मूवमेंट्स करते हैं और पूरी कंट्री के अंदर टेंशन का माहौल बन जाता है। दूसरा आता है टेररिज्म। अब ये जो टेररिज्म है यानी कि जो आतंकवाद है वो क्या किसी एक कंट्री के अंदर से भी उठ सकता है, जैसे कि अफगानिस्तान के, पाकिस्तान के अंदर हुआ था। थर्ड पॉइंट है रीजनलिज्म, यानी कि जो कोई भी एरिया है उसके ऊपर पॉलिटिक्स खेली जाती है। मान लो इंडिया के अंदर ऐसे एरियाज़ है जिन पे क्या है बहुत ज़्यादा फोकस किया जाता है और कुछ ऐसे एरियाज़ है जिनके ऊपर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया जाता, तो ये होता है हमारा रीजनलिज्म। फोर्थ है कम्युनलिज्म, यानी कि कोई एक कम्युनिटी के लोग जब क्या है पूरे देश के ऊपर हावी हो जाते हैं तब भी क्या है एक इंटरनल थ्रेट बन जाती है उस देश के लिए। फोर्थ है एथनिक कॉन्फ्लिक्ट्स, यानी कि क्या है जात पात के ऊपर झगड़ा होना, पॉलिटिकल मुद्दे पे होना, कल्चरल मुद्दे पे झगड़ा होना, तो ये सारे क्या है एथनिक कॉन्फ्लिक्ट्स है जिनकी वजह से भी इंटरनल थ्रेट मिलती है एक कंट्री को। तो अब हमारा टॉपिक आता है ट्रेडिशनल सिक्योरिटी एंड कोऑपरेशन, यानी कि जो ट्रेडिशनल सिक्योरिटी है हमारी उसके अंदर हम लोग कैसे कोऑपरेट कर सकते हैं। तो जो कॉपरेशन है ना वो क्या है बहुत ही महत्वपूर्ण पहलू है ट्रेडिशनल सिक्योरिटी का, और ये जो कॉपरेशन है ना वो क्या है बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है वॉयलेंस को कम करने में, यानी कि हिंसा को कम करने में। तो हम लोग किस तरीके से कॉपरेट करते हैं उसके लिए कुछ पॉइंट्स है वो हम देखते हैं। पहला पॉइंट है limits on goals and means of war, यानी कि अब मान लो कोई कंट्री का अगर वॉर हो भी जाता है, युद्ध हो भी जाता है, तो उन पे क्या है लिमिट लगा दी जाए, यानी कि उनको क्या है कुछ दायरा हो वॉर करने का, यानी कि मान लो अगर किसी कंट्री के अंदर वॉर हो जाए तो वो क्या है उसके आम लोगों को क्या है नुकसान ना पहुंचाए। अगर किन्हीं दो कंट्रीज़ के बीच में युद्ध होता भी है तो उसका रीज़न है ना बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि कोई भी दो कंट्री क्या है पानी के लिए लड़ रही है, तो ये क्या है मुद्दों पे वॉर होना ही नहीं चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है डिसआर्ममेंट, यानी कि हथियारों का यूज़ ना करना। और इसका एक एग्जाम्पल है कि बायोलॉजिकल वेपन कन्वेंशन और केमिकल वेपन कन्वेंशन हुई थी, जिसमें कहा गया था कि इस तरह के वेपन्स का प्रोडक्शन बिल्कुल ही बंद कर दिया जाए। थर्ड पॉइंट है आर्म्स कंट्रोल, यानी कि हथियारों को कंट्रोल करना। और इसके लिए क्या है एक एंटी बैलिस्टिक मिसाइल ट्रीटी भी हुई थी, जिसने क्या है जो बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं उनको क्या है ट्राई किया था कि वो कम से कम यूज़ की जाएं। फोर्थ पॉइंट है कॉन्फिडेंस बिल्डिंग। मान लो कोई देश एक दूसरे देश के ऊपर हमला करता है तो वो क्या है उसको पहले से ही बता दे कि हम क्या है तुम्हारे ऊपर हमला करने वाले हैं।
जिस वजह से जो दूसरा देश है वो भी क्या है तैयार रहेगा हमले के लिए और दोनों को ही क्या है कम नुकसान उठाना पड़ेगा। वरना जिस देश को पता नहीं होगा उसके ऊपर हमला होने वाला है तो वो देश तो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा। तो ये थे कुछ पॉइंट जिनकी वजह से हम क्या है ट्रेडिशनल सिक्योरिटी में कॉपरेशन ला सकते हैं। अब आता है हमारे पास non traditional notions of security. पहले हमने ट्रेडिशनल पढ़े जिसके अंदर हमें क्या है मिलिट्री से खतरा था। तो ये जो नॉन ट्रेडिशनल सिक्योरिटी है ना वो क्या है किसी भी स्टेट से रिलेटेड नहीं होती। उसमें क्या है ऐसा नहीं है कि किसी देश को कोई खतरा है, इसके अंदर होता है जो इंसान और जो इंसानों का एक ग्रुप है, मान लो कोई कम्युनिटी है उसको खतरा हो तो उसे हम क्या है नॉन ट्रेडिशनल नोशंस बोलते हैं सिक्योरिटी के। और ये जो नॉन ट्रेडिशनल फैक्टर्स है ना वो दो तरह के होते हैं। इसके अंदर पहला तो आता है ह्यूमन सिक्योरिटी और दूसरी है ग्लोबल सिक्योरिटी। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देखते हैं ह्यूमन सिक्योरिटी को। तो ये जो ह्यूमन सिक्योरिटी है ना उसके अंदर क्या है हम लोग लोगों को बचाते हैं बजाय कि स्टेट्स के, यानी कि बजाय कि कंट्री को। हमें ऐसा नहीं है कि कंट्री को बचाना है, उसके रिसोर्सेज को बचाना है, हमारा पहला गोल होगा कि लोगों को बचाना है। और जो ह्यूमन सिक्योरिटी के लिए थ्रेट्स हैं यानी कि उनके लिए जो मुश्किलें हैं वो है हंगर, यानी कि भुखमरी। लोगों में भुखमरी की वजह से बहुत ज़्यादा मौतें होती हैं। बीमारी आना, जैसे कि आपने देखा कोविड नाइन्टीन आया था। और ऐसा भी माना जाता है कि इन सब कारणों के कारण जो लोग हैं वो क्या है टेररिज्म और वॉर से भी ज़्यादा मारे जाते हैं। और अब आता है हमारे पास ग्लोबल सिक्योरिटी। और जो ग्लोबल सिक्योरिटी है ना उसके अंदर हमें क्या है थ्रेट्स मिलती है, जैसे कि ग्लोबल वार्मिंग हो गई, यानी कि क्या है हमारा जो इन्वायरमेंट है, हमारा जो वातावरण है उसमें क्या है गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ गई, जैसे कि ग्लोबल टेररिज्म, यानी कि ऐसा टेररिस्ट ग्रुप या ऐसा टेररिज्म जो क्या पूरी दुनिया के ऊपर छाया है उसको ख़त्म करना, उससे भी हमें क्या है थ्रेट मिल रही है। और नेक्स्ट है हेल्थ और एपिडेमिक्स, यानी कि जो तरह तरह की बीमारियां पनप रही हैं उनसे भी हमें क्या है खतरा है। तो अब आता है हमारे पास न्यू सोर्सेज ऑफ थ्रेट्स, और ये जो क्या है वो नॉन ट्रेडिशनल सिक्योरिटी है ना उसी का ही पार्ट है। और जो नॉन ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट है ना सिक्योरिटी का, वो फोकस करता है नए नए सोर्सेज पे थ्रेट्स की, और कुछ जो नए सोर्सेज है थ्रेट्स के वो हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले आता है हमारे पास टेररिज्म। तो दुनिया के अंदर क्या है एक भी ऐसा देश नहीं है जिसने क्या है टेररिज्म यानी कि आतंकवाद का सामना ना किया हो। जैसा कि आपने देखा होगा जो नाइन इलेवन का अटैक है यूएस के ऊपर हुआ था, वो टेररिस्ट अटैक था, जैसे कि और इंडिया के अंदर भी मुंबई में अटैक हुआ था। और इससे हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो पूरी दुनिया है वो भी क्या है टेररिज्म से परेशान है।
सेकंड पॉइंट है ह्यूमन राइट्स वॉल्यूशन, यानी कि बहुत सारे ऐसे देश हैं जो कि क्या है ह्यूमंस के राइट छीन लेते हैं, उनको राइट्स नहीं देते या दे भी देते हैं तो उनको क्या है भंग करने में लगे हुए हैं। तो ये भी क्या है बहुत ज़्यादा हमारी बड़ी प्रॉब्लम है और बेसिकली हम कह सकते हैं कि ये क्या एक नया सोर्स है थ्रेट्स का। नेक्स्ट आता है हमारे पास ग्लोबल पॉवर्टी, यानी कि पूरी दुनिया के अंदर ही क्या है गरीबी छाई हुई है। गरीबी भी हमारे लिए क्या है एक बहुत बड़ी थ्रेट बनती जा रही है। तो हमारी अब जो पॉपुलेशन है ना वो है 777 करोड़ और ये आने वाले कुछ सालों के अंदर पूरी दुनिया की जो जनसंख्या है वो हज़ार करोड़ हो जाएगी और इस वजह से चांसेस है कि गरीबी और भी ज़्यादा बढ़ जाए और इस पॉवर्टी की वजह से जो रिच नेशन और जो पुअर नेशन है उनमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ जाता है, क्योंकि जो अमीर है वो तो और ज़्यादा अमीर बनते जा रहे हैं और जो गरीब है वो और ज़्यादा गरीब होते जा रहे हैं। फोर्थ पॉइंट है माइग्रेशन। अब क्या हो रहा है ना, जैसे जैसे जो गरीबी है वो बढ़ती जा रही है, जिस वजह से जो साउदर्न वर्ल्ड के लोग हैं वो क्या है नॉर्दर्न वर्ल्ड में जा रहे हैं बहुत ही बड़े स्केल के ऊपर, यानी कि बहुत ज़्यादा लोग जा रहे हैं, जिस वजह से जो नॉर्दर्न स्टेट्स हैं उनके ऊपर बर्डन बढ़ रहा है। जैसे कि आप सभी को पता होगा कि जो कश्मीर पंडित हैं उन्होंने क्या है कश्मीर वैली को छोड़ दिया था नाइनटीन नाइन्टीज़ के अंदर, क्योंकि वहाँ पे जो वॉयलेंस है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। फिफ्थ पॉइंट है हमारा एपिडेमिक्स। तो जो तरह तरह की बीमारियां हैं जैसे हो गई H I V, bird flu, swine flu और एक बीमारी है सर्व एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम जिसे हम क्या है सार्स कहते हैं। तो इसे क्या है याद रखना, बहुत बार ये आपका वन मार्क के क्वेश्चन में पूछ लिया जाता है। इसके अलावा जो कोविड नाइन्टीन है, तो ये जितनी भी बीमारियां हैं वो क्या है पूरे वर्ल्ड के अंदर एक कंट्री से दूसरी कंट्री में फैलती जा रही हैं। जैसे कि जो कोरोना था वो क्या है शुरुआत तो उसकी चाइना से हुई, तो ऐसा तो नहीं है ना जो कोरोना था वो सिर्फ चाइना के अंदर ही रहा, वो क्या है पूरे वर्ल्ड के अंदर फैल गया। तो ये भी क्या है हमारे लिए एक नई थ्रेट थी। तो पहले हमने देखा था कॉपरेशन ट्रेडिशनल सिक्योरिटी के अंदर, अब हम देखने वाले हैं कॉपरेशन नॉन ट्रेडिशनल सिक्योरिटी के अंदर। तो जो इंटरनेशनल कॉपरेशन है ना वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है पॉवर्टी को ख़त्म करने के लिए, माइग्रेशन को मैनेज करने के लिए और जो रेफ्यूजी मूवमेंट्स चल रही हैं उनको मैनेज करने के लिए और जो महामारियाँ बढ़ रही हैं उनको कंट्रोल करने के लिए। सेकंड पॉइंट है कि हम लोगों को क्या है मिलिट्री फोर्स है वो सिर्फ क्या है टेररिज्म और जो ह्यूमन राइट वॉल्यूशन हो रहा है उनको ख़त्म करने के लिए ही यूज़ करनी चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है कि जो फोर्स है वो क्या है लास्ट रिसोर्ट होना चाहिए किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए।
तो सबसे पहले तो हमें ये देखना चाहिए कि क्या पता जो प्रॉब्लम है वो बातचीत से ही सुलझा ली जाए, उसके बाद में हमें क्या है मिलिट्री पे जाना चाहिए अगर बातचीत से सॉर्ट आउट नहीं होती है।
और इन सब के अलावा क्या है हम बहुत सारी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन बना सकते हैं कोऑपरेटिव सिक्योरिटी के लिए, जैसे कि हमारी जो यूनाइटेड नेशन है वो बना हुआ है, वर्ल्ड बैंक है, आईएमएफ है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है और इसके अंदर क्या है बहुत सारी नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन भी आती है, यानी कि बहुत सारे एनजीओज भी आती हैं, जैसे कि
एमनेस्टी इंटरनेशनल है, रेड क्रॉस है, तो इस तरह की ऑर्गेनाइजेशन हम क्या है बना सकते हैं कोऑपरेटिव सिक्योरिटी के लिए। तो अब हम देखने वाले हैं कि इंडिया की क्या सिक्योरिटी स्ट्रेटजी है। तो जो इंडिया है ना, उसने क्या है ट्रेडिशनल और नॉन ट्रेडिशनल दोनों ही जो सिक्योरिटी की थ्रेट्स हैं उनको सहा है। उसने क्या है अपनी कंट्री के अंदर भी और कंट्री के बाहर के जो बॉर्डर्स है वहाँ पे भी उसने क्या है थ्रेट्स को सहा है। तो इंडिया ने क्या है बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सिक्योरिटी स्ट्रेटजी बनाई है इन सभी थ्रेट्स को फेस करने के लिए। और जो इंडिया की सिक्योरिटी स्ट्रेटजी है ना, उसके क्या है चार कंपोनेंट्स है। तो वो कौन-कौन से कंपोनेंट्स है, चलिए जानते हैं उनके बारे में। तो पहला पॉइंट है स्ट्रेंथनिंग द मिलिट्री, यानी कि मिलिट्री को क्या है बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ देना, उसको बहुत ज़्यादा बढ़ावा देना। क्योंकि जो इंडिया है उसका क्या है अपने जो नेबर कंट्रीज़ है उसके साथ बहुत बार वॉर हो चुका है। जैसे कि जैसे कि जो इंडिया और पाकिस्तान है उनका क्या है चार बार युद्ध हो चुका है अब तक, और चाइना के साथ 1962 में क्या है एक बार युद्ध हुआ था इंडिया का। तो इसके बाद में क्या है मिलिट्री को स्ट्रेंथ देना इंडिया की बहुत ज़्यादा ज़रूरी बन गया है, ताकि आगे से अगर कोई हमला हो तो हम भी क्या है जवाब दे पाएँ। सेकंड पॉइंट है to strengthening international norms and institution. तो ये जो क्या है इंडिया स्ट्रेंथ दे रहा है इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस को, वो क्या है एक बहुत ही बड़ा कंपोनेंट है सिक्योरिटी को प्रमोट करना इंडिया की। तो जैसे कि जो इंडिया है उसने क्या है डिसआर्ममेंट को सपोर्ट किया था, और वैसे ही जो डिस्क्रिमिनेटरी ट्रीटीज़ थी उनके खिलाफ भी इंडिया ने क्या है आवाज़ उठाई थी, और साथ ही इंडिया ने क्या है क्योटो प्रोटोकॉल को भी साइन किया था। थर्ड पॉइंट है meeting the challenges within the country, यानी कि जो इंटरनल सिक्योरिटी है उसको हमें किस तरह से दूर करना है उसके लिए भी इंडिया ने क्या है बहुत सारे कदम उठाए हैं। जैसे कि जो बहुत बार क्या है जो मिलिटेंट ग्रुप है कश्मीर के अंदर, पंजाब में, नागालैंड में, मणिपुर में, मिज़ोरम में, तो बहुत बार यहाँ पे उन्होंने क्या है दंगे फसाद करने की कोशिश की है, लेकिन इंडिया ने क्या है उनको कामयाब नहीं होने दिया। और इंटरनल सिक्योरिटी की थ्रेट्स दूर करने के लिए इंडिया ने क्या है एक डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल सिस्टम अपनाया जिसके अंदर क्या है डेमोक्रेसी हो। फोर्थ पॉइंट है हमारा डेवलपिंग इकोनॉमी। जैसे इंडिया आज़ाद हुआ ना तो इसके अंदर बहुत ज़्यादा गरीबी थी, बहुत ज़्यादा गरीब लोग थे। तो गरीबी को दूर करने के लिए इंडिया ने सोचा कि हम क्या है लोगों का जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो बढ़ाते हैं, जिस वजह से जो हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ है वो भी होगी और लोगों की लिविंग कंडीशंस भी क्या है अच्छी हो जाएंगी। और जो इंडिया की गवर्नमेंट है ना उसके ऊपर हमेशा से एक प्रेशर बना रहता है कि किस तरीके से इंडिया की ग्रोथ है वो बढ़ाई जाए। और जो इंडिया है ना उसके अंदर जो डेमोक्रेसी है वो भी क्या एक बहुत बड़ा कारण है जिस वजह से जो इंटरनल सिक्योरिटी है वो क्या है बनी रहती है इंडिया में। तो यहीं पर आपका चैप्टर होता है ख़त्म, लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी अभी आने बाकी हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बाकी सभी चैप्टर्स की वीडियो भी आप मेरे चैनल पे देख सकते हो। और हाँ, अगर आपके पास जियोग्राफी भी है तो उसके भी चैप्टर अपलोड हो चुके हैं, उनकी भी वीडियो ज़रूर देख लेना।